हेलो बच्चों, पाठ चौदह, भोजन कहाँ कहाँ से? पाठ में अब हम कुछ प्रश्न उत्तर को करेंगे। शुरू करते हैं हम पृष्ठ संख्या तिरासी से। तो पहला प्रश्न है कि गुरुद्वारे में एक साथ मिलकर खाना पकाने और खाने को क्या कहते हैं? तो बच्चों, इसको क्या कहते हैं? लंगर। दूसरा प्रश्न है कि क्या तुमने लंगर में कभी खाना खाया है? तो यह उत्तर आपके अपने हो सकते हैं। मैंने लिखा है कि हाँ खाया है और गुरु पर्व में खाया है। तीसरा प्रश्न है, और किन किन अवसरों पर बहुत से लोग मिलकर खाना खाते हैं? तो उत्तर है इसका, त्यौहार जैसे होली, दीपावली, मनसा पूजा, सोहराई पूजा, छठ पूजा आदि तथा पारिवारिक कार्यक्रम जैसे जन्मदिवस, शादी, वनभोज इत्यादि में हम मिलकर खाना खाते हैं। अगला प्रश्न है, ऐसा खाना कौन बनाते हैं, इसे कौन परोसते हैं? तो उत्तर है, ऐसा खाना रसोइया बनाते हैं और परोसते हैं या फिर घर के सभी सदस्य मिलकर बनाते एवं परोसते हैं। पांचवा प्रश्न है, क्या तुम्हारे घरों में अलग त्योहारों या कार्यक्रमों में अलग-अलग तरह के भोजन बनते हैं? तो उत्तर है हाँ, बनते हैं। जैसे मेरे घर में मकर संक्रांति में दही चूड़ा के साथ तिल और मूढ़ी की लाई बनी थी। सोहराई पर्व में पुआ और धुसका बना था। अगला प्रश्न है, क्या तुम सबके घर में एक ही तरह के भोजन बनता है? तो उत्तर है इसका, अलग-अलग अवसरों पर अलग-अलग प्रकार के व्यंजन बनते हैं। सातवां प्रश्न है, अपने शिक्षक शिक्षक से पूछकर पता करो कि बड़े-बड़े होटलों में कितने तरह के भोजन बनाए जाते हैं। तो बच्चों, होटल में लगभग सभी प्रकार के शाकाहारी एवं मांसाहारी भोजन बनाए जाते हैं और अलग-अलग राज्य के राज्यों में खाया जाने वाला विभिन्न भोजन भी होटल में बनते हैं। आइए अब हम पृष्ठ संख्या चौरासी के प्रश्नों को देखें। प्रश्न है कि तुम्हारे घर की रसोई में कौन-कौन से सामान रहते हैं? उत्तर है चावल, प्याज, आटा, हल्दी, हींग, जीरा, घी इत्यादि। और बहुत से सामान रहते होंगे बच्चों, आपको वह अपने मम्मी से पूछना है और उसे नोट डाउन करना है। इसी से संबंधित दूसरा प्रश्न भी है कि इनमें से कौन-कौन सी चीज़ें तुम्हारे घर या खेतों में उगाए जाते हैं और कौन-कौन सी चीज़ें बाज़ार से आती हैं। तो ये आपको लिखना है कि कौन-कौन से सामान जो आपके रसोई घर में उपलब्ध हैं वह खेतों, आपके घर के किचन गार्डन में उगाया जाता है और कौन-कौन से चीज़ डायरेक्टली आप लोग बाज़ार से लाते हैं। ये अब हम पृष्ठ संख्या छियासी की ओर बढ़ते हैं। इस पृष्ठ में कुछ प्रश्न दिए गए हैं और प्रश्नों के उत्तर आपको चित्र को देखकर करना है। तो चित्र आप अपने पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ संख्या छियासी में देखें। वहाँ एक थाली में कुछ व्यंजन परोसे हुए हैं। प्रश्न है कि चित्र देखकर आपस में बातचीत करो और पता करो कि आज खिलोधर के यहाँ खाने में क्या-क्या बना है। तो उत्तर है पुलाव, दाल, पूड़ी, रोटी, सब्जी, सलाद, धनिया की चटनी, खीर आदि। अगला प्रश्न है कि तुम्हारे दादा दादी या नाना नानी या गोद वाले बच्चे के खाने में क्या अंतर होता है? तो उत्तर है कि दादा दादी नाना नानी के दांत कमज़ोर होते हैं और कठोर चीज़ों को नहीं खा पाते। वे खाने में हल्की सुपाच्य कोमल भोजन लेना पसंद करते हैं। गोद वाले बच्चे के भी दांत नहीं होते, वे दूध, दाल का पानी, गीला चावल खा पाते हैं। आइए अब हम पृष्ठ संख्या सत्तासी को देखें। इस पृष्ठ में भी कुछ चित्र दिए गए हैं और इस चित्र को देखकर आपको बताना है कि कौन-कौन से फसल उगाए गए हैं। तो चित्र में फूलगोभी, मूली, कांदा एवं धनिया के पौधे लगे हुए हैं। दूसरा प्रश्न है कि घर में उपयोग से अधिक फसल पैदा होने पर क्या करते हैं? तो यदि उपयोग करने के बाद भी फसल ज़्यादा है तो उसे मंडी या बाजार में ले जाकर बेच देते हैं। पृष्ठ संख्या अट्ठासी में आपको सही क्रम में लिखना है कि सब्जी पहले कहाँ से कहाँ तक जाती है। तो उत्तर होगा कि सब्जी सबसे पहले खेत, खेत से मंडी, मंडी से बाजार और बाजार से घर। आइए अब हम पृष्ठ संख्या नवासी की ओर बढ़ें। इस पृष्ठ में का पहला प्रश्न है कि क्या तुम्हारे घरों में और रिश्तेदारों में ऐसे व्यक्ति हैं जो कठोर चीज़ों को नहीं खा पाते? तो उत्तर है हाँ, मेरे दादा और दादी। यदि बच्चों आपके घर में और कोई सदस्य ऐसे हों जो कठोर चीज़ों को खाने में असमर्थ है तो आप उनके नाम को भी लिख सकते हैं। दूसरा प्रश्न है कि पता करो कि वे क्या-क्या नहीं खा पाते। तो जैसा कि इनके दांत कमज़ोर होते हैं तो वे गन्ना, गाजर, अमरूद नहीं खा पाते। अगला प्रश्न है कि बूढ़े लोगों के अलावा और कौन-कौन से लोग कठोर चीज़ों को खाने में असमर्थ होते हैं यानी नहीं खा पाते? तो उत्तर है छोटे बच्चे। अगला प्रश्न है कि तुम्हारे दांत नहीं हो तो तुम क्या-क्या खाना पसंद करोगे? तो जैसे अगर मेरे दांत नहीं होंगे तो मैं केले, गीला चावल, दूध रोटी, दलिया, सूप, फलों का रस आदि खाना पसंद करूँगी। पृष्ठ संख्या नब्बे, इसमें दिया है कि बड़ों से बातचीत करके आपको भोजन के आधार पर जानवरों के नाम लिखने हैं, जैसे शाकाहारी जानवर के नाम, मांसाहारी जानवरों के नाम और सर्वाहारी जानवरों के नाम। दो दो नाम मैंने लिख दिए हैं, आपको इसके अलावा भी अन्य जानवरों के नाम सोचकर लिखने हैं। तो शाकाहारी में मैंने लिखा है गाय, बकरी, मांसाहारी में शेर और बाघ और सर्वाहारी में भालू और कुत्ता।
अगला प्रश्न है कि कुछ जानवर शाकाहारी एवं कुछ जीव मांसाहारी क्यों होते हैं? तो बच्चों, प्रकृति में प्रकृति में सभी पेड़ पौधे एवं जीव जंतु भोजन के लिए एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। आप बड़ी कक्षाओं में पढ़ेंगे कि खाद्य श्रृंखला यानी फ़ूड चेन के बारे में। इसमें क्या होता है कि एक जीव दूसरे जीव को खाता है और फिर वह खुद दूसरे जीव द्वारा खा लिया जाता है और यह श्रृंखला चलती रहती है। तो पेड़ पौधों को शाकाहारी जीव खाते हैं, इन शाकाहारी जीवों को मांसाहारी जीव खाते हैं अपने भोजन के रूप में। और इससे क्या होता है कि मांसाहारी और शाकाहारी जंतुओं का एक अनुपात हमारी सृष्टि में बनी रहती है। प्रश्न संख्या तीन है कि क्या कुछ मनुष्य भी शाकाहारी, मांसाहारी या दोनों होते हैं? तो हाँ, कुछ मनुष्य शाकाहारी तो कुछ मांसाहारी एवं कुछ दोनों होते हैं, यानी सर्वाहारी। चौथा नंबर है कि पता करो कि और लिखो कि ये क्या खाते हैं, यानी शाकाहारी लोग को क्या पसंद है, क्या खाते हैं और मांसाहारी लोग क्या खाते हैं। तो शाकाहारी लोग हरी सब्जियाँ, फल, दूध, पनीर, दही पसंद करते हैं और मांसाहारी लोग मछली, कुकुट, कुकुट यानी पक्षियाँ जैसे मुर्गा हो गया, बत्तख हो गया और अंडा, ये भी अंडा भी मांसाहारी लोग पसंद करते हैं। अब हम अंतिम प्रश्न पे है। प्रश्न है कि मांसाहारी एवं शाकाहारी जानवरों के नाखून, खूर तथा दांत में क्या अंतर है? तो उत्तर है कि मांसाहारी जानवर जैसे कि दूसरे जानवरों को अपने भोजन के रूप में खाते हैं तो उनके दांत और नाखून बहुत ही नुकीले और तीक्ष्ण होते हैं ताकि शिकार को पकड़कर आसानी से फाड़ कर खा पाएँ। वहीं शाकाहारी जंतुओं के दांत भोजन को पीसने वाले होते हैं, वे नुकीले नहीं होते और चबा सकते हैं वो। पंजों के जो नाखून हैं वह भी तीक्ष्ण और नुकीले नहीं होते हैं। तो ये सभी प्रश्न बच्चों हमने आज पाठ चौदह से किया। आशा है कि आपको सभी प्रश्न उत्तर अच्छे से समझ में आ गए होंगे और आप इसमें अपने आंसर भी दे सकते हैं, अपने जो अनुभव के आधार पर, अपने आसपास, अपने परिवेश के आधार पर भी आपके अपने उत्तर हो सकते हैं। तो पाठ को आप ज़रूर पढ़ें और प्रश्न उत्तर को भी एक बार ज़रूर देखें। धन्यवाद।